अगर तुम्हें ये लगता है कि चाइना बहुत स्ट्रांग है तो बहुत बड़े बबल में जी रहे हो तुम। उनकी इकॉनमी स्ट्रांग हो गई नो डाउट, पर उनकी military, military सिर्फ पैसे से नहीं बनती। उनके पास पैसा बहुत है, कभी उनके इक्विपमेंट देखना कैसे निकलते हैं। उनका कोई जहाज़ उड़ने लायक नहीं है। जो उनके जहाज़ उड़ने लायक नहीं है, क्यों नहीं है उड़ने लायक? क्योंकि उनको इंजन बनाने ठीक से आते ही नहीं। आज की डेट में जो एयरक्राफ्ट के इंजन बना रहे हैं वो आपके यूरोपियन कंट्रीज़ बना रहे हैं और अमेरिका बना रहा है, रशिया तक बना रहा है, बट चाइना नहीं बना रहा। आपके पास जब तक खुद के इंजन नहीं है आप नहीं युद्ध लड़ सकते, ठीक है। अब India के पास भी ये इशू सेम है, but keeping in mind China की इकॉनमी जितनी बड़ी है, जिस लेवल पे वो दुनिया को प्रेजेंट कर रहा है कि मैं तो सुपर पावर हूँ, मैं किसी का कुछ भी बिगाड़ सकता हूँ, भाई उस लेवल के नहीं हो तुम। क्योंकि चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के पास एक स्किल है, स्किल तो क्या ही बोलूँ मैं, बेसिकली उनके पास एक पावर है कि कोई उनको क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता, एटलीस्ट चाइना के अंदर। और चाइना के अंदर जो भी उनकी कमियाँ होती है ना, वो बड़े शांति से छुपा देते हैं। अब होता क्या है कि मान लो मैं हूँ शी जिनपिंग, ठीक है, मेरे को करना है पंगा अमेरिका से, और क्यों करना है? मेरी कोई दुश्मनी नहीं है अमेरिका से, मेरे को अपनी कुर्सी बचाए रखनी है। इलेक्शन तो होते नहीं हमारे देश में, हमें क्या करना है, हमें अमेरिका को उंगल करनी है और अपने देश के लोगों को दिखाएंगे देखो हम तो सुपर पावर है, हम तो अमेरिका को चैलेंज करते हैं। चाहे खुद तुम्हारे देश में आज भी गरीबी की बुरी हालत हो, बड़ी बिल्डिंगें खड़े करने से फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे आज भी मुझे पता है जब ओलंपिक्स हुआ था और जो भी बड़े बड़े स्पोर्टिंग इवेंट होते हैं, चाइना अपने देश के भिखारियों को छुपा देता है। ऐसा कोई देश नहीं है जिसमें भिखारी ना हो, ये लोग उसको छुपाने में एक्सपर्ट हैं। और दूसरी बात यह है कि इन इनकी मैन्युफैक्चरिंग एबिलिटी है, पर बच्चों के खिलौने बनाने में और military के इक्विपमेंट बनाने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इन लोगों को लगता था कि जिस तरीके से ये लोग बच्चों के खिलौने मैन्युफैक्चर करते हैं, जो India में आजकल हम बड़े ख़रीदते हैं हमारे देश के बच्चे कि भाई बड़ा अच्छा खिलौना है जिसमें चोकिंग हैज़र्ड लिखा होता है, जो सेहत के लिए अच्छे नहीं होते, बच्चों से चबा के मर जाते हैं। इनके जो बेकार बेकार से खिलौने हैं जो बेकार ग्रेड के प्लास्टिक से बने होते हैं, इन्हें लगता है कि हथियार भी ये लोग वैसे ही बना देंगे, बट ऐसे नहीं चलता दोस्त। इनको ये लगता है कि इनको मैन्युफैक्चर करना आ गया तो ये कुछ भी बना देंगे, बट जो आपके हथियार हैं, जो आपके वेपन्स हैं, वो बड़े ही साइंटिफिक तरीके से बनाए जाते हैं और फिजिक्स का ध्यान रख के बनाए जाते हैं। आपको सारे लॉज ऑफ साइंस का ध्यान रखना पड़ता है। बट इन लोगों को क्या है, इन लोगों को आदत पड़ गई है चीप मैन्युफैक्चरिंग की कि हमें तो मास में प्रोड्यूस करना है। अब इनके पास हर इक्विपमेंट, हर वेपन नंबर्स में तो बहुत ज़्यादा है, पर होता क्या है ना कि जब आप युद्ध के मैदान में उतरते हो तब आपको पता चलता है कि मेरे पास जो इक्विपमेंट है वो कितना कारीगर है। अभी तो आप सिर्फ एक नंबर गेम खेल रहे हो कि मेरे पास इतने वेपन हैं, कल को जब सही मायने में युद्ध होगा तब आपको पता चलेगा कि आपके पास क्या वेपन्स थे, कितने वो काम आए और कितने आपके रॉकेट फुस निकले।
अब इनकी प्रॉब्लम क्या है, इन्हें लगता है कि ये लोग जस्ट बिकॉज एक बार India से युद्ध जीत गए तो ये अब भी जीत जाएंगे। ये आप देखो, अगर हमारे अरुणाचल में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, I would say कि China का ऐसा कोई नेबरिंग कंट्री नहीं है जिसके साथ इनके कोई border डिस्प्यूट ना हो। इन्होंने हर जगह फैलाया हुआ है अपना हाथ पैर। और आप एक छोटा सा एग्जांपल ले लो, एक तरफ India है इतना बड़ा देश, एक तरफ ताइवान है इतना छोटा सा देश। ताइवान का ये लोग कुछ बिगाड़ नहीं पा रहे, ठीक है, ताइवान का ये इतने छोटे से देश का ये कुछ बिगाड़ नहीं पा रहे, तो India का ये कहाँ से कुछ बिगाड़ देंगे। ये बस इनकी एक, मैं कह रहा हूँ कम्युनिस्ट पार्टी की एक बहुत बड़ा वो कह लो पावर है कि उनको कोई क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकता। और इस पावर, और उनकी एक और स्किल है, उन्हें खुद को प्रेजेंट करना बहुत अच्छे से आता है। अब India की military बहुत स्ट्रांग है, I would argue कि India की military के पास पैसा China की military जितना नहीं होगा, पर अगर जंग हुई तो India की military बुरा हाल, हाल कर सकती है China का। पर India एक चीज़ में वीक है China से, और वो है प्रेजेंटेशन। हमें खुद को प्रेजेंट करना नहीं आता दुनिया के सामने। China, China की military India से कमज़ोर है, पर उनके प्रेजेंटेशन स्किल्स India से बेटर है। तो वो अपनी आर्मी को ऐसे दिखाते हैं जैसे पता नहीं कितनी प्रोफेशनल आर्मी है। बट ले दे के यार आर्मी में ना प्रोफेशनलिज्म सिर्फ ट्रेनिंग और पैसा खर्च करने से नहीं आता, एक सेंस ऑफ नेशनलिज्म होता है जो आपको आपके देश के प्रति प्रेम से आता है। अब आप एक इंडियन हो तो आप अपने देश को क्यों प्यार करोगे? आप अपने देश को इसलिए प्यार करोगे क्योंकि आपके देश में डेमोक्रेसी है, आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप चाहो तो सरकार को क्रिटिसाइज़ कर सकते हो, ठीक है। आपके पास ये बेसिक फंडामेंटल राइट्स आपको गवर्नमेंट ने या कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको प्रोवाइड किए हैं। China में आपके पास ये बेसिक राइट नहीं है। तो अगर आपको कोई वो सेंस ऑफ नेशनलिज्म जगानी है तो आपके पास कुछ ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जिन्हें आप प्रोटेक्ट करना चाहो, ठीक है। India के केस में हम कह सकते हैं India डेमोक्रेसी है, तो India तभी बचेगा जब India में डेमोक्रेसी बचेगी। तो हमारे जो लोग हैं, जो हर बच्चे बच्चे में पैट्रियोटिज्म कूट कूट के भरा हुआ है, पर ये चीज़ China में नहीं है। China में उन लोगों के पास कुछ है ही नहीं डिफेंड करने के लिए। जब China के लोग जब जंग में उतरेंगे, वो लोग ये सोचेंगे कि हम China के लिए नहीं लड़ रहे हैं, हम तो कम्युनिस्ट पार्टी के लिए लड़ रहे हैं। और communist party is a very selfish party, वो उन्हें बस पावर में रहने से मतलब है, उन्हें China के आम जनता से घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। उनके लिए China के आम लोग कीड़े मकोड़े हैं जो बस उनके लिए काम कर रहे हैं फैक्ट्रियों में और China की जीडीपी बढ़ा रहे हैं और असली फ़ायदा सीसीपी ले रही है। And at the end of the day मुझे ये सबसे बड़ा विशियस साइकिल लगता है कि आप एक कंट्री को इस लेवल पे लेके आ गए हो कि चलो ठीक है आप बहुत सारा पैसा कमा रहे हो, बट आज की डेट में ना जो फ़ायदा China की गवर्नमेंट अपनी आम जनता को दे सकती थी, मुझे लगता है उतना नहीं दे पाई। नो डाउट China का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स काफ़ी इंप्रूव हुआ है, उनकी जीडीपी इंप्रूव हुई है, बट आज भी मेरे को ऐसा लगता है कि China फालतू में military में इतना खर्चा कर रहा है। एट दिस पॉइंट उन्हें अपनी जीडीपी पर कैपिटा बढ़ाने पे फोकस करना चाहिए। मेरा ऐसा मानना है कि China को अपना डिफेंस में जो स्पेंडिंग है वो थोड़ा कम करना चाहिए। उनके लिए बेटर ये होगा कि वो अपने देश के लोगों की चिंता करें, अच्छी अच्छी स्कीम्स निकालें कि यानी कि कुछ भी यार, आप कोई एजुकेशनल में इम्प्रूवमेंट आ सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। There is always a scope for improvement. आप कह सकते हो China India से बहुत आगे है, बट अगर आपके पास पैसा है तो आप उसको अच्छी जगह पे यूज़ करो। ये नहीं कि आप military स्पेंडिंग में पैसा वेस्ट कर रहे हो। उनकी military ऑलरेडी बहुत पैसा इन्वेस्ट कर रही है और अभी वो न्यूक्लियर वेपन्स और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, number of nuclear weapons, which which makes no sense, because अगर आपके पास चालीस पचास न्यूक्लियर वेपन्स भी हैं वो बहुत है पूरी दुनिया तबाह करने के लिए। इसके बाद अगर आप नंबर इंक्रीज़ करोगे तो वो स्टूपिडिटी है और कुछ नहीं है। This brings me to my next point, which is the main theme of the video, how Indian Army controls Chinese Army. देखो, चाइनीज़ आर्मी बेसिकली ना आपको एक बहकावे में रखती है, एक डर बना के रखती है कि हमारी military इतनी बड़ी है, हमारी पावर इतनी ज़्यादा है, हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, हमारी इकॉनमी इतनी बड़ी है। बट मैं आपको सच्ची बता रहा हूँ, Indian Army is a very professional army. I would say जितनी जंग हमने लड़ी है ना, और जिस लेवल की जंग इंडियन आर्मी ने लड़ी है, I would say कि China इमेजिन भी नहीं कर सकता उस लेवल की जंग लड़ना। Because जंग लड़ना सिर्फ मशीनों का काम नहीं है, वो इंसान और उसके जज्बे का भी काम है। And it's not just about that, it's more about कि आप किस नेशनलिज्म के साथ वो लड़ रहे हो। I would say अगर आप कभी हिस्ट्री में जाके देखो जिस तरीके से India ने पाकिस्तान को हराया है, ठीक है, वॉर्स में, I would say कि आप सिर्फ ये ना देखो कि उन्होंने कैसे हराया है, आप ये देखो कि क्या कूटनीति का यूज़ हुआ था, क्या राजनीति का यूज़ हुआ था। जब आप इन चीज़ों को एनालाइज करते हो तब आपको पता चलता है कि ओ my God, कि वॉर सिर्फ हथियारों से नहीं लड़ी जा रही है, दिमाग से लड़ी जा रही है। इसराइल एक छोटा सा देश है, उसके आसपास सारे अरेबिक कंट्रीज़ है, वो कैसे अरेबिक कंट्रीज़ को डिस्ट्रॉय करता रहता है अपने आसपास से, उसका अस्तित्व ख़त्म करने में तुली हुई है। वो सिंपल एक फार्मूला यूज़ करता है which is preemptive attack. Israel का सिंपल सा एक रूल है कि तुम हमें मारोगे, हमें उसकी जानकारी पहले से मिल जाएगी, हमारा मोसाद है जो कि बहुत इंटेलिजेंट है, और हम क्या करेंगे, हम सिंपली आपको पहले ही अटैक कर देंगे, इससे पहले आप हमारे ऊपर अटैक करो। तो इसराइल की ये फिलॉसफी रहती है प्रीएम्प्टिव अटैक, और उनको पहले से ही जानकारी रहती है कि हाँ ये चीज़ होने वाली है तो हमें इसको निपटना होगा, इस तरीके से निपटना होगा। अब India में क्या चीज़ है, India में रॉ काफ़ी एक्टिव हुई है रिसेंटली। अगर आप इंटरनेट पे जाओगे तो आपको आर्टिकल्स मिलेंगे रॉ के ऊपर, जिसमें आपको काफ़ी कुछ सुनने को मिलेगा कि रॉ ये कर रही है, रॉ वो कर रही है। अब रॉ कुछ कर रही है या नहीं कर रही है तो किसी को पता नहीं है, क्योंकि सीक्रेट एजेंसीज होती है, इनका अपना ही तरीका होता है काम करने का, तो कोई कुछ कह नहीं सकता कि ये कुछ काम कर रही है या नहीं कर रही। बट एक बहुत, there is a famous saying which says that there is no smoke without fire. तो अगर ये आवाज़ कहीं से उठ रही है कि रॉ कुछ कर रही है और I would say कि मीडिया में ये बातें आ रही है, तो सोचो ये चीज़ें तो वो है जो मीडिया में सरफेस हो चुकी है। कितने सारे ऑपरेशंस ऐसे होते होंगे जिनके बारे में आम जनता को पता ही नहीं चलता होगा, which is very commendable और आई अप्रिशिएटेड, because अगर अमेरिका की अपनी सी आई ए है, इसराइल की अपनी मोसाद है, एंड तो India के पास भी कुछ होना चाहिए ऐसा पावरफुल जिससे हम अपना स्टैंड क्लियर कर सकें और हमें इंटेलिजेंस मिले दुनिया के बारे में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। And again I would like to tell you कि China की military इतनी स्ट्रांग नहीं है जिस तरीके से वो खुद को प्रेजेंट करते हैं, जो उनकी आइडियोलॉजी रखने का तरीका है दुनिया के सामने, वो उनका बहुत एडवांस्ड है। And it also comes with the advantage of having the money to do that. जब हम China की military की बात करते हैं तो सबसे पहले जो बात समझना ज़रूरी है वो ये है कि China का फोकस मास प्रोडक्शन पर होता है। मतलब वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वेपन्स बनाते हैं, but the big question is, क्या क्वांटिटी ही quality को डिफाइन करती है? Definitely not. China की फैक्ट्रीज में लार्ज स्केल पर टैंक्स, मिसाइल्स और फाइटर जेट्स बनाए जाते हैं, बट इनकी quality बहुत बार क्वेश्चनेबल होती है। उनका फोकस फास्ट प्रोडक्शन पर होता है, बट जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो काफ़ी बार इफेक्टिव नहीं होता। For example Chinese fighter jets जैसे कि जे ट्वेंटी को अमेरिका के एडवांस जेट्स जैसे कि एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव के कंपैरिजन में वीकर माना जाता है। तो इस सब का India के लिए क्या मतलब है? सबसे पहला पॉइंट ये है कि China का प्राइमरी फोकस India नहीं बल्कि वेस्टर्न कंट्रीज़ और स्पेशली यूएसए है। सेकेंड, अगर हम quality की बात करें तो इंडियन military के पास जो इक्विपमेंट है वो ज़्यादा रिलायबल और टेस्टेड है। हमारी military मॉडर्नाइजेशन में फोकस हमेशा quality और इफेक्टिव strategy पर होता है। अब इंडियन military के वेपन्स और सिस्टम्स एडवांस हैं और हम रेगुलरली अपने डिफेंस सिस्टम को अपडेट करते हैं। हमारी एयरफोर्स, नेवी और आर्मी का इक्विपमेंट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को मीट करता है, जो बैटलफील्ड पर एक मेजर एडवांटेज बन सकता है। China का defence production largely quantity driven है, बट जब हम टेक्नोलॉजी और quality की बात करते हैं तो China अभी भी डेवलप्ड कंट्रीज़ और India से काफ़ी पीछे है। इस वजह से उनकी military capability India के लिए इतना बड़ा थ्रेट नहीं है जितना जनरली दिखाया जाता है। हमारा फोकस इफ़ेक्टिव strategy और डिफेंस पर होना चाहिए। हम इस पोजीशन में हैं कि किसी भी चैलेंज को कॉन्फिडेंटली फेस कर सकें। बट यहाँ पे मेन कंसर्न ये आ जाता है कि आज भी China मीडिया के ज़रिए या अपने सरकारी पोर्टल्स के ज़रिए और जो उनका एक स्किल है प्रेजेंटेशन का, उसके ज़रिए दुनिया को ये संदेश बड़ी आसानी से दे जाता है कि वो सुपर पावर है तो वो कुछ भी कर सकता है कि ठीक है हम इकोनॉमिक सुपर पावर है तो हम military सुपर पावर भी हैं। ये दोनों चीज़ें एक दूसरे को हेल्प करती है। अगर आप इकोनॉमिक सुपर पावर हो तो आप military सुपर पावर बन सकते हो। सिमिलरली अगर आप military सुपर पावर हो तो आप इकोनॉमिक भी बन सकते हो। पर ज़रूरी नहीं है कि अगर एक है तो दूसरा होगा ही होगा।
China के केस में वो इकोनॉमिक सुपर पावर है, no doubt about it, but military के केस में क्या वो उस लेवल की military रखता है? क्या नंबर ऑफ वेपन्स ही मैटर करता है? अगर नंबर ऑफ वेपन्स ही मैटर करते हैं तो फिर India क्यों कम वेपन्स रख के और ज़्यादा quality के रख रहा है? वो क्यों नहीं China की तरह बहुत बड़े बड़े बनाना स्टार्ट कर देता है वेपन? India में तो लेबर China से भी सस्ता है, तो हम तो और ज़्यादा सस्ते में ज़्यादा mass-produced कर सकते हैं। हम क्यों quality के पीछे फोकस कर रहे हैं? अगर आपका इस पर कोई विचार है तो नीचे कमेंट्स में मेरे को ज़रूर बताना। और आपको क्या लगता है अगर India China में जंग हुई तो कौन जीतेगा? नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, thank you so much, take care.